भारत ने Pakistan को हराकर Asia Cup जीत लिया है। जी हाँ, ये खबर बिल्कुल सच है। और ये मैच जो हुआ फाइव ए साइड मैच था, Hockey का मैच था। इसमें भारत ने Pakistan को हराया। penalties तक ये मैच चला था। निश्चित जो टाइम होता है उसमें चार चार से गेम बराबर रहा। उसके बाद penalties में भारत ने Pakistan को हराया। कैसे हराया ये आपको इस बड़ी सी स्क्रीन पर दिखाते हैं, जो कि आप देख सकते हैं। penalties में हम लोग बारिश देखते रहे। जाहिर सी बात है कि हम सबका ध्यान था भारत Pakistan के बीच चल रहे cricket मैच पर, लेकिन इधर Asia Cup में जो मैच हुआ, Hockey 5s Asia Cup 2023 का ये मुकाबला था। फाइव जो है ये Hockey का नया तरीका है, नए तरीके का, जैसे cricket में टी ट्वेंटीज है वैसे ही Hockey का ये वाला फॉर्मेट है। semi-final हुआ था इसी दिन यानी शनिवार को ही Malaysia से, उसमें भारत ने दस चार से जीत दर्ज की थी। मतलब पूरा टोटल डोमिनेशन जिसे आप कह सकते हैं, उस तरीके से वो मैच जीता था। बात इस फाइनल की करें तो जो शुरुआत हुई, Pakistan ने पहला गोल किया, लेकिन उसके बाद हमारी टीम ने दो गोल्स लगातार किए। स्कोर टू वन हुआ, आप यहाँ लिखा हुआ भी देख सकते हैं। जुगराज ने पहला गोल मारा, दूसरा Maninder Singh ने किया था, लेकिन हाफ टाइम से पहले Pakistan ने एक और गोल किया, फिर स्कोर हुआ तीन दो। उसके बाद दूसरे हाफ की जब शुरुआत हुई तो Pakistan का डोमिनेशन जारी रहा, उन्होंने एक और गोल किया, चार दो स्कोर हो गया। लगा कि Team India ये फाइनल हार जाएगी, लेकिन कुछ ही मिनट्स के अंदर Raheel, मोहम्मद Raheel ने दो गोल्स मारे बैक टू बैक, चार चार से मुकाबला बराबर कराया। फिर जब मुकाबला ये penalties में गया तो वहाँ पर क्या हुआ, वहाँ पर भारत ने इस मैच को दो एक से जीता। असद जी ये स्कोर दिखाई, ये penalties का स्कोर है, भारत दो, Pakistan की पहली पेनल्टी ही नाकाम रही थी। दो एक से हमने penalties में Pakistan को हराया। और उसके बाद ये आप सुंदर सा ग्राफिक देखिए, Hockey India ने जो ट्वीट किया था फुल टाइम, और भारत ने यह फाइनल जीता। और अगर semi-final की बात हम करें तो Malaysia जो थी उसको पूरी तरह से बैकफुट पर रखा था। भारत के लिए मोहम्मद Raheel, जिन्होंने फाइनल में दो गोल्स किए, सेमी में चार गोल किए थे। Maninder Singh, पवन राजभर, सुखविंदर, दिप्सन टिर्की, Jugraj Singh और गुरजोत सिंह ने एक एक गोल किया था semi-final में। जबकि Malaysia की तरफ से कप्तान इस्माइल अबू और मोहम्मद दीन ने एक एक गोल किया था, जबकि जो अखिल मुल्लाह अनवार नाम के उनके प्लेयर हैं उन्होंने दो गोल्स किए थे। अब ये जो टूर्नामेंट था Asia Cup जो कि India ने जीता Hockey 5s का, ये टू थाउजेंड ट्वेंटी फोर यानी दो हज़ार चौबीस में जो एफ I H का Hockey 5s world cup होने वाला है उसका क्वालिफायर भी था। और जब भारत ने इसे जीता तो अब हम इस फाइनल के लिए आ, कर चुके हैं, वर्ल्ड कप के लिए क्वालिफाई कर चुके हैं। वर्ल्ड कप में हम खेलेंगे जो फाइव ए साइड वर्ल्ड कप होगा। फाइव ए साइड मतलब चार आपके आउटफील्ड प्लेयर होते हैं प्लस एक गोलकीपर होता है, यानी पांच प्लेयर्स की टीम होती है। ये काफ़ी फास्ट वाला फॉर्मेट है। इसमें इसका फॉर्मेट अगर हम देखें तो ये पहली बार हुआ Hockey 5s Asia Cup 2023 का जो ये मुकाबला था, पहली बार यानी इनॉग्रल था। भारत ने इसे जीता और इसे हॉकी का टी ट्वेंटी कहते हैं, मैं आपको बता चुका हूँ। तो 2007 में जो काम धोनी की टीम ने किया था वही काम इस टीम ने किया है। इनॉग्रल सेशन में इसे सीजन में इसे जीता है। और हॉकी का ये तेज और छोटा वर्जन है, मैं आपको बता चुका हूँ। 2013 में इंट्रोड्यूस हुआ था, यानी आज से 10 साल पहले। बड़े बड़ा अगर बड़े प्लेटफॉर्म की बात करें तो सबसे पहले यूथ ओलंपिक्स में इसे आजमाया गया 2014 के, और उसके बाद से इस पर काफ़ी काम हुआ। लोगों को ये लगता है जिस तरीके से cricket में लोगों का कम हो रहा था इंटरेस्ट, उसके बाद टी ट्वेंटी लाया गया इंटरेस्ट बढ़ाने के लिए। सेम वही सीन यहाँ पर भी है। हॉकी का ये छोटा फॉर्मेट लाया गया क्योंकि इसमें काफ़ी स्पीड वाली हॉकी खेली जाती है और कम वक्त में हो ख़त्म हो जाता है मैच, तो लोगों का इंटरेस्ट बना रहता है। आजकल इसे साठ से ज़्यादा देश खेलते हैं और इसका जो कोर्ट होता है, यानी जिस एरिया में ये खेला जाता है, वो रेगुलर हॉकी के कोर्ट से छोटा होता है। यानी आपने शिवाजी स्टेडियम जो दिल्ली में है वहाँ पर या फिर तमाम सारे स्टेडियम्स में जो कोर्ट देख रखा है हॉकी का, उसका उससे छोटा होता है, ऑलमोस्ट आधा होता है। लेकिन अलग अलग जो कंपटीशंस है ना, उसके हिसाब से इसे अलग अलग साइज का भी रख सकते हैं। एक जो आप बात करते हैं कि स्टैंडर्ड साइज की, तो एफआईएच यानी जो हॉकी को चलाने वाली संस्था है वर्ल्ड लेवल पे, जैसे आपकी cricket की बीसीसीआई, आईसीसी है, बीसीसीआई इंडियन cricket को चलाती है, या फिर फुटबॉल की फीफा है, वैसे ही हॉकी को एफआईएच चलाती है। और एफआईएच ने इसके कोर्ट का मैक्सिमम साइज पचपन इंटू बयालीस यानी पचपन गुणे बयालीस मीटर का रखा है, जबकि कम से कम अगर मिनिमम की बात करें तो ये चालीस गुणे अट्ठाईस मीटर हो सकता है। तो ये खबर आपको कैसी लगी और आप इस हॉकी के नए फॉर्मेट के बारे में जानकर कैसा लगा आपको ज़रूर बताइएगा कमेंट्स में हमें। और बाकी की खबरों के लिए Lallantop देखते रहिए, और अगर आप ये वीडियो Lallantop Sports पर देख रहे हैं तो इस चैनल को भी अपना सपोर्ट दीजिए। शुक्रिया। मेरा नाम सूरज है।